जिस सर को गुरूर आज है या ताजवरी का, जिस सर को गुरूर आज है या ताजवरी का, कल उस पे यही शोर है फिर नौहागरी का। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूँ आपके साथ हर्षिता मिश्रा और आप देख रहे हैं Times Mail. पूरी दुनिया में इस वक्त रूस ने तहलका मचा रखा है। रूस की ताकत को देखकर कई देशों का हलक सूख रहा है और कई देश अपनी आँखें तरेर रहे हैं। हमारे देश का गोदी मीडिया एक महीने से रोजाना ही यूक्रेन पर रूस का हमला करवा रहा था, लेकिन अब इसे रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की बदकिस्मती कहें या फिर हिंदी भाषा की नासमझी, वरना फिल्म सिटी की दूत अप्सराओं को बता देते कि देखो भैया, हमको कब हमला करना है ये सिर्फ हम ही जानते हैं। लेकिन रूस ने आव देखा नताव, उसे जो करना था वो कर दिया। नाटो की तमाम धमकियों का पतंग बनाकर हवा में उड़ाने वाले पुतिन ने वही किया जो उसे समझ में आया। लगातार अमेरिका और ब्रिटेन से मिल रही चेतावनी को दरकिनार करते हुए रूस ने यूक्रेन पर हमला करके बता दिया कि मौजूदा वक्त का सुपर पावर अब अमेरिका नहीं रहा। रूस ने अमेरिका और ब्रिटेन को यह भी बता दिया कि गरजने वाले बादल बरसे भी हैं। लेकिन इन सब के बीच संयुक्त राष्ट्र एक नंबर का जोकर साबित हुआ। रूस को दी जाने वाली तमाम नसीहतें और बड़े देशों की धमकियों को ठेंगा दिखाते हुए रूस ने यूक्रेन पर हमला ही नहीं किया, बल्कि कई इलाकों पर कब्जा भी करता जा रहा है। वहीं अगर भारत पर नजर डाली जाए तो हमारे देश में इस वक्त चुनाव चल रहा है। हर नेता दूसरे नेता से जंग लड़ रहा है, हर कोई एक दूसरे को आँख दिखा रहा है, हर किसी के दिमाग से धुआँ निकल रहा है, एक दूसरे को लेने और पैदल कर देने का युद्ध घोष सुनाई दे रहा है। बीजेपी के नेता जिस तरह से पश्चिमी यूपी में किसानों का जौहर देख चुके हैं, ठीक उसी तरह के हालत यूपी के दूसरे इलाकों में भी नजर आ रहे हैं। जनता बीजेपी के नेताओं से उनके पांच साल का हिसाब किताब मांग रही है। वहीं कुछ नेता भूतकाल से निकलकर भविष्य की बातें कर रहे हैं, मतलब कि इस बार आएँगे तो आसमान से चाँद तोड़कर आपकी जेब में उतार देंगे। मतलब जो काम वो पांच साल में ही नहीं कर सके वो इस बार सरकार बनने के बाद कर देंगे। बस यही गुजारिश है, इस बार जनता उसकी सरकार बना दे। इसके लिए नेता भी जनता के पैर भी पड़ सकते हैं और चरणों की धूल भी फाँक सकते हैं। योगी महाराज के एक विधायक ने देश भर के सारे विधायकों को पीछे छोड़ दिया है। उसने वो काम कर दिया जो यूपी ही नहीं बल्कि कई राज्यों के बीजेपी नेता नहीं कर सके। योगी के विधायक जी जनता के सामने कान पकड़कर उठक बैठक कर रहे हैं, यानी वोट के लिए बीजेपी नेता कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, किसी का भी पांव पकड़ने के लिए तैयार हैं, जूते खाने के लिए तैयार हैं।
यानी अगर वोट मिलने की गुंजाइश हो, बदले में चार चप्पल खाने की शर्त रख दी जाए तो फिर क्या पूछे जाए। बीजेपी वाले नेताजी लोगों की चप्पल खाने के लिए भी तैयार हो जाएँगे और चप्पल खाने के फायदे भी गिनाने लगेंगे। दरअसल Social Media पर इस वक्त एक बीजेपी विधायक का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें नेताजी पाँच साल तक अपनी शक्ल नहीं दिखाने पर जनता से माफी मांग रहे हैं। वो जनता के सामने ही उठक बैठक कर रहे हैं, वोट की भीख मांग रहे हैं, कान पकड़ रहे हैं, लगातार उठक बैठक कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी ने कहा है कि योगी आदित्यनाथ ने 11 मार्च को लखनऊ से गोरखपुर जाने का टिकट बुक किया है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के बारे में बीजेपी हमलों का जवाब देते हुए अखिलेश यादव ने महाराज जी के गोरखपुर वापसी का दावा किया है। अखिलेश यादव का योगी आदित्यनाथ को लेकर बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब बीजेपी वाले सपा की हार का दावा कर रहे थे कि चुनाव का रिजल्ट आने के बाद अखिलेश यादव लंदन की उड़ान भरने वाले हैं। लेकिन बहराइच की रैली में अखिलेश ने कहा कि हमारे बाबा मुख्यमंत्री ने 11 मार्च को लखनऊ से गोरखपुर का टिकट बुक किया है। कल्पना कीजिए बीजेपी के नेता कितने डरे हुए हैं। अखिलेश ने कहा कि वे नहीं जानते कि जनता में बीजेपी के खिलाफ 440 वोल्ट का करंट दौड़ रहा है। एक तरफ पूरी दुनिया की नजर रूस और यूक्रेन पर टिकी हुई है। यूक्रेन ने भी भारत से मदद मांगी है। हमारे देश के हजारों बच्चे यूक्रेन में पढ़ाई करते हैं। जंग के ऐलान के बाद यूक्रेन से भारतीय छात्रों की घर वापसी भी एक बड़ा मुद्दा हो गया है। लेकिन यूपी का चुनाव फिलहाल उनके बारे में सोचने का मौका नहीं दे रहा। यूपी का चुनाव जीतना बीजेपी के लिए सिरदर्द बन चुका है। एक तरफ नाक का सवाल है तो वहीं दूसरी तरफ नेताओं को अपनी धोती भी बचानी है, क्योंकि चुनाव से ही उनका भविष्य तय होता है और चुनाव पर ही उनकी इज्जत टिकी होती है। पीएम मोदी और सीएम योगी चुनाव में एकदम मदमस्त हैं। उन्हें किसी तरह की कोई फिक्र नहीं, देश लुट जाए, पिट जाए, बर्बाद हो जाए, लेकिन चुनाव तो चुनाव ही है। हमारे मोदी तो सपने में भी चुनावी रैलियां देखते होंगे। साल के 12 महीने वो किसी न किसी चुनाव के प्रचार में मस्त रहते हैं। उनकी तो बात ही निराली है। इसके बावजूद भी पीएम मोदी की रैली में खाली कुर्सियां इस बात का ऐलान कर रही हैं कि रिजल्ट कुछ भी हो सकता है, ऊंट किसी भी करवट बैठ सकता है। लेकिन बीजेपी के विधायक का कान पकड़ उठक बैठक करने की यह घटना ये बताती है कि बीजेपी यूपी के चुनाव में हार के डर से थर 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 कांप रही है। आखिर क्यों यूपी के चुनाव में डरी नजर आ रही है भाजपा? आखिर क्यों पीएम मोदी की रैली में है कुर्सियां खाली? आखिर बीजेपी के विधायक क्यों मांग रहे हैं माफी? आखिर क्यों उठक बैठक कर रहे हैं भाजपा के विधायक? आखिर क्यों बार-बार कान पकड़ रहे हैं भाजपा के नेता? आखिर क्यों हार के डर से कांप रही है भाजपा? बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ। लेकिन आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन बटन भी प्रेस कर दें ताकि बिना देरी हमारी हर खबर आपको मिलती रहे। लौटते हैं आप खबर की तरफ।
उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव शुरू होने के बाद तमाम सियासी दल जनता से अपने लिए वोट मांग रहे हैं। जनता के बीच आने जाने का सिलसिला बहुत शुरू हो चुका है, क्योंकि जनता ही उनकी किस्मत तय करने वाली है। सत्ताधारी दल के नेता जिस इलाके में जा रहे हैं वहां उनकी फजीहत हो रही है। जनता अब नेताओं से सवाल पूछने लगी है और नेता उनके सवाल का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं। कई ऐसे इलाके भी हैं जहां मौजूदा विधायकों को पैदल होकर लौटना पड़ा। कुछ ऐसा ही हाल सोनभद्र में हो रहा है, जहां पार्टी कार्यकर्ताओं के कार्यक्रम के दौरान भारतीय जनता पार्टी के नेता और मौजूदा विधायक कुर्सी पर खड़े होकर उनसे माफी मांगने लगे। माफी मांगने का अंदाज भी कोई ऐसा वैसा नहीं, बल्कि कान पकड़कर उठक बैठक करने लगे। इसका एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो सोनभद्र के रॉबर्ट्सगंज विधानसभा सीट से बीजेपी विधायक भूपेश चौबे का है, जिनसे इलाके के लोग बीजेपी विधायक से बेहद नाराज थे। लोगों का कहना है कि विधायक भूपेश चौबे ने अपने कार्यकाल के दौरान विकास का कोई काम नहीं किया। इस बात की जानकारी मिलने के बाद जनता की नाराजगी को दूर करने के लिए विधायक ने सबके सामने लोगों से माफी मांगी। चौबे जी माफी मांगने के लिए अपनी कुर्सी पर खड़े हो गए और कान पकड़कर उठक बैठक करने लगे। इस दौरान मंच पर मौजूद नेताओं ने उन्हें ऐसा करने से रोका, जिसके बाद वो हाथ जोड़ते हुए अपनी कुर्सी पर बैठ गए। हालांकि बताया जा रहा है कि वीडियो बीजेपी कार्यकर्ता सम्मेलन का है और विधायक कार्यकर्ताओं की ही नाराजगी झेल रहे थे। वहीं उत्तर प्रदेश की मुख्य विपक्षी दल समाजवादी पार्टी ने भी इस वीडियो पर बीजेपी का जमकर मजाक उड़ाया है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि अब अखिलेश यादव ने एक ट्वीट के जरिए बीजेपी नेताओं का मजाक उड़ाया है। अखिलेश ने ट्विटर पर लिखा, हम कह रहे थे ना, 700 से ज्यादा किसानों की मौत के लिए जिम्मेदार भाजपाई अगर कान पकड़कर 700 उठक बैठक भी लगाए तो भी जनता माफ नहीं करेगी। भाजपा के लोग वोट मांगने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, जनता भाजपा को माफ नहीं साफ करेगी। हैशटैग भाजपा खत्म। तो इस तरह से यूपी का चुनाव बीजेपी के लिए सांप और छुछुंदर का चुनाव बन चुका है, जो भाजपा के गले नहीं उतर रहा। तो ऐसे में सवाल है कि सचमुच भाजपा की हालत इतनी खराब है कि उनसे दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही हैं, उसे जनता से माफी मांगनी पड़ रही है। बस अब कुछ दिनों का इंतजार है, जब यूपी की जनता की किस्मत ईवीएम में कैद हो जाएगी, फिर तय होगा कौन आएगा और किसकी होगी विदाई। बहरहाल चलते चलते आखिर में अकबर इलाहाबादी ने भी क्या खूब फरमाया है, कौम के गम में डिनर खाते हैं हुक्काम के साथ, कौम के गम में डिनर खाते हैं हुक्काम के साथ, रंज लीडर को बहुत है मगर आराम के साथ। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारे वीडियो लिंक को Facebook, Twitter, व्हाट्सएप पर अपने रिश्तेदार यार दोस्तों को भी शेयर करें और बेबाक निष्पक्ष स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को जरूर सब्सक्राइब करें और हां, बेल आइकन की घंटी वाली बटन भी आप जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन फौरन ही मिल जाए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। हर्षिता मिश्रा को दीजिए इजाजत। जय हिंद। तो देख लिया आपने हमारे इस वीडियो को। हमें उम्मीद है कि आपने हमारे वीडियो को लाइक किया होगा और दूसरों को भी शेयर किया होगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Times Mail को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें।